नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DEEPAK STUDY ADDA में। इस वीडियो में हम हिस्ट्री के TOP 100 QUESTIONS को कवर करेंगे। ठीक है, ये QUESTIONS काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं। मैं मोस्ट मोस्ट क्वेश्चन इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करूंगा मैं। अगर आपने हमारी हिस्ट्री की बाकी वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। आपको अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी के लिए अगर मैथ्स अच्छे से कवर करना है, मैथ्स, साइंस, ज्योग्राफी, पॉलिटी, आपको सबका सब प्लेलिस्ट के माध्यम से डिस्क्रिप्शन में लिंक सबके मिल जाएंगे। ठीक है, साथ के साथ मैं आपको PDF भी प्रोवाइड कर रहा हूँ ताकि ये रिवीजन करने में आपको हेल्प मिल सके। ठीक है, तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल भी स्किप न करें और एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। किस धार्मिक सुधारक को लोकहितवादी के रूप में जाना जाता था? ठीक है, तो कौन थे ये? गोपाल हरि देशमुख। ठीक है, तो गोपाल हरि देशमुख को लोकहितवादी जाना जाता था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन इस तरह पूछा जाता है कि लोकहितवादी किन्हें कहा जाता था? गोपाल हरि देशमुख को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस घटना के कारण अशोक की प्रशासनिक नीति में परिवर्तन आया था? कलिंग युद्ध। ठीक है, जो कलिंगा का वॉर हुआ था उसके बाद ही अशोक में काफ़ी परिवर्तन आया था, उसके प्रशासन की नीति में काफ़ी चेंज आया था। ठीक है, तो काफ़ी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डेथ हो गई थी उस युद्ध में, तो इस कारण उन्होंने क्या है उसके बाद पूरा क्या है बौद्धिज्म अपना लिया था और काफ़ी ज़्यादा अपने प्रशासन में चेंज भी किया था। नेक्स्ट है, बंगाल के पहले गवर्नर जनरल, बंगाल के पहले गवर्नर जनरल थे वैरन हेस्टिंग। वैरन हेस्टिंग भारत के, भारत में बंगाल के, ठीक है ना, बंगाल के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? वैरन हेस्टिंग। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है बंगाल का पहला गवर्नर। देखो उसमें अंतर है कि गवर्नर की बात करें तो लॉर्ड क्लाइव और अगर गवर्नर जनरल की बात करें तो वैरन हेस्टिंग। ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना, पहला गवर्नर जनरल कौन था? वैरन हेस्टिंग, और गवर्नर की बात करें लॉर्ड क्लाइव, और ये दोनों को दोनों कहाँ की बात हो रही है? बंगाल की बात हो रही है। नेक्स्ट है, इसके बाद अगर पहला वाइसराय की बात करें तो पहला वाइसराय क्या है? लॉर्ड कैनिंग था, लॉर्ड कैनिंग। ठीक है ना, आखिरी गवर्नर जनरल, उसके बाद ये क्या है वाइसराय बन गया था 1857 के बाद। 1857 के बाद जो पहला वाइसराय था वो कौन था? Lord Canning. Next है, बाबर की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो बाबर की मृत्यु आगरा में हुई थी, लेकिन उनका जो मकबरा है, जो टॉम है, वो कहाँ पर है? काबुल में है। उनका टॉम कहाँ पर है? काबुल, अफगानिस्तान। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय ध्वज या नेशनल फ्लैग है, उसके धर्मचक्र में कितनी तिल्ली हैं? यानी कि जो स्पोक्स होता है, जो झंडा है हमारा, बीच में जो तिल्लियाँ होती हैं बीच वाले में, उसमें ऐसी कितनी हैं? ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर इसका 24। ठीक है ना, राष्ट्रीय ध्वज के धर्मचक्र में 24 तिल्लियाँ होती हैं। नेक्स्ट है, किस शासक ने चित्तौड़ में विजय स्तंभ की स्थापना करी थी, विजय स्तंभ का निर्माण कराया था? तो राणा कुंभा, राणा कुंभा ने चित्तौड़ में विजय स्तंभ की का निर्माण कराया था। नेक्स्ट है, भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया गया था? तो ये क्या है, 8 अगस्त 1942, 8 अगस्त 1942 अखिल भारतीय कांग्रेस समिति में के मुंबई अधिवेशन में महात्मा गांधी ने संकल्प लिया भारत छोड़ो आंदोलन लेने का। ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत 8 अगस्त 1942 में क्या है, मुंबई अधिवेशन के बाद हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रार्थना सब समाज, प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? तो प्रार्थना समाज की स्थापना दादोबा पांडुरंग और उनके भाई आत्माराम, आत्माराम पांडुरंग ने 1863 में करी थी। ठीक है, और उद्देश्य क्या था? लोगों को एक ईश्वर में विश्वास करना और केवल एक ईश्वर की पूजा करना इनका विश्वास था। ठीक है, तो प्रार्थना सभा की स्थापना ज़्यादातर आपको ऑप्शन में क्या है, आत्माराम पांडुरंग मिलेगा, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि भाई दादोबा पांडुरंग दोनों ने मिलकर इसकी स्थापना की थी। कब? 1863 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राममोहन रॉय ने। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? 1875 में दयानंद सरस्वती ने। दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी 1875 में। नेक्स्ट है, अलीगढ़ आंदोलन किसने शुरू किया था? तो सर सैयद अहमद खान ने। तो इन्होंने ही क्या है, अलीगढ़ में जो एएमयू है आज की डेट में, उसका पुराना नाम क्या था? मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, 1875 में इन्होंने की स्थापना की थी। तो एएमयू की स्थापना किसने की थी? सर सैयद अहमद खान ने। ठीक है, इन्होंने ही अलीगढ़ आंदोलन की शुरुआत भी इन्होंने ही की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अंग्रेजी अध्यक्ष कौन थे? तो पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे जॉर्ज यूल। इन्होंने 1888 में इलाहाबाद अधिवेशन में अध्यक्षता की थी। ठीक है, तो पहले अंग्रेज की बात करें, देखो ए ओ ह्यूम तो पहले अंग्रेज थे, लेकिन उन्होंने इसकी स्थापना की थी, संस्थापक थे वो। लेकिन जो अध्यक्ष बने थे पहले अंग्रेज वो थे जॉर्ज यूल, इलाहाबाद अधिवेशन 1888। ठीक है, भारत के किस व्यक्तित्व को भारत का grand old man, grand old man of India किन्हें कहा जाता है? इन्हें कहा जाता है दादा भाई नौरोजी को। दादा भाई नौरोजी को ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है। ठीक है, और ये ही ब्रिटिश संसद में, ब्रिटिश संसद में पहले सांसद बने थे। ठीक है ना, मेंबर बने थे ब्रिटिश पार्लियामेंट के पहले मेंबर कौन बने थे इंडिया से? दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट है, अकबरनामा किसके द्वारा लिखा गया था? तो अकबरनामा अबू फजल, ठीक है। यह अकबर के शाही दरबार के नौ ज्वेल्स यानी में से एक था, जो नौ रत्न थे, नौ रत्न में से एक था अबू फजल, ठीक है। इन्होंने ही अकबरनामा लिखा। नेक्स्ट है पूर्ण स्वराज। पूर्ण स्वराज की प्रतिज्ञा किस कांग्रेस अधिवेशन में ली गई थी? तो 1929 में लाहौर सत्र में। 1929 का जो लाहौर अधिवेशन था उसमें पूर्ण स्वराज की प्रतिज्ञा कांग्रेस अधिवेशन में ली गई थी। नेक्स्ट है सर्वेंट ऑफ इंडियन सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? सर्वेंट ऑफ इंडियन सोसाइटी के संस्थापक थे गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है ना, गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। नेक्स्ट है महात्मा गांधी किसके लेखन से गहरे प्रभावित थे? लियो टॉल्स्टॉय, ठीक है, लियो टॉल्स्टॉय, इन्हीं के नाम पे इन्होंने क्या है टॉल्स्टॉय फार्म भी बनाया था दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है, तो इनके लेखन से काफ़ी गहरे प्रभावित थे। नेक्स्ट है स्थानीय स्वशासन। स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? लॉर्ड रिपन को, लॉर्ड रिपन को, ठीक है। अगर इंग्लिश में बात करें तो इसको क्या है, father of local self government भी कहा जाता है। Father of local self government किसे कहा जाता है? लोकल यानी कि स्थानीय, सेल्फ गवर्नमेंट यानी कि स्वशासन, ठीक है। कौन थे ये जनक इसके? Lord Ripon. नेक्स्ट है लोधी वंश की स्थापना किसने की थी? तो लोधी वंश की स्थापना बहलोल लोधी ने की थी। बहलोल लोधी ने लोधी वंश की स्थापना करी थी। आगरा की स्थापना किसने की थी? तो सिकंदर लोधी ने। आगरा की स्थापना किसने की थी? सिकंदर लोधी ने। लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो लोधी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोधी था, जिसको बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में हराकर मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी, ठीक है। लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? इब्राहिम लोधी। सबसे पहला कौन था? बहलोल लोधी। सिकलन, सिकंदर लोधी ने क्या किया? आगरा की स्थापना करी थी, ठीक है। आगरा देखते हैं क्वेश्चन नंबर 23, किस गवर्नर जनरल ने हड़प की नीति लागू करी? हड़प की नीति, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, इस तरह से भी पूछा जाता है। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स किसने शुरू किया था? तो ये था लॉर्ड डलहौजी। इसकी नीति के अंतर्गत ये हुआ कि जिस भी राज्य में उत्तराधिकारी नहीं होगा वो क्या है, अंग्रेज साम्राज्य में शामिल हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हड़प की नीति किसने चालू करी थी? लॉर्ड डलहौजी, ठीक है। नेक्स्ट इसी में है मुगल काल का पहला हिंदी विद्वान। हिंदी विद्वान कौन था? मलिक मोहम्मद जायसी, ठीक है। मुगल काल का पहला हिंदी का विद्वान कौन था? मलिक मोहम्मद जायसी। उपनिषद को फारसी भाषा में अनुवाद किसने किया था? दारा शिकोह। मुगल बादशाह शाहजहां और मुमताज महल का ये सबसे बड़ा पुत्र था दारा शिकोह। इसने उपनिषद की का ट्रांसलेशन किया था फारसी भाषा में, पर्शियन लैंग्वेज में। नेक्स्ट है क्वेश्चन 26, भारत में छपा पहला अखबार कौन था, कौन सा था? ठीक है, तो इसका नाम था बंगाल गजट, बंगाल गजट 1788, 1780 में। ठीक है, और इसका श्रेय किसको जाता है शुरुआत करने का? जेम्स ऑगस्टस हिक्के को, जेम्स ऑगस्टस हिक्के को इसका श्रेय जाता है 1788 में पहला बंगाल गजट का शुरुआत करने के लिए। ठीक है, आगे देखते हैं, भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की थी? देखो इसमें दो तरह के क्वेश्चन मिलेंगे आपको, एक क्वेश्चन और इंक्लूड करूंगा मैं कि अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत तो लॉर्ड मैकाले ने की थी, ठीक है, लेकिन क्या है जो मीडियम ऑफ लैंग्वेज है, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है, वो अंग्रेजी में होना चाहिए, इस बात की शुरुआत करी थी लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। ठीक है ना, अंग्रेजी शिक्षा शुरुआत हो जानी चाहिए, ये तो लॉर्ड मैकाले ने, और शिक्षा इंग्लिश में होनी चाहिए, ये क्या है लॉर्ड विलियम बेंटिक ने किया था। ठीक है, इसको हम आगे क्वेश्चन में देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश संसद में, ब्रिटिश संसद में क्या है संसद बनने वाले पहले भारतीय कौन से थे? दादा भाई नौरोजी। इन्हीं को grand old man of India भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ पर था? गदर पार्टी का मुख्यालय सैन फ्रांसिस्को में था। ठीक है, इनके महान जो नेता थे कौन कौन थे? सोहन सिंह भकना, करतार सिंह, लाला हरदयाल। ठीक है, इसमें क्या है, काफ़ी बार जो क्वेश्चन पूछा जाता है तो सोहन सिंह भकना और लाला हरदयाल, इस तरह क्वेश्चन जाएगा कि लाला हरदयाल का किस पार्टी से कनेक्शन था? गदर पार्टी से। सोहन सिंह भकना किसके मेंबर थे? गदर पार्टी के। नेक्स्ट है, भगवान बुद्ध की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? कुशीनगर में। ठीक है, इनको निर्वाणा नाम से भी जाना जाता है कि निर्वाणा, भगवान बुद्ध का निर्वाण स्थान कौन सा है? कुशीनगर, यानी कि उनकी डेथ कहाँ पे हुई थी? कुशीनगर में। और बर्थ कहाँ पर हुआ था? लुम्बिनी। बर्थ कहाँ पर हुआ था? Lumbini, L U M B I N I, Lumbini जगह पर इनका बर्थ प्लेस है। और डेथ कहाँ पर हुई थी? कुशीनगर में। आगे देख लेते हैं, कौन से सिख गुरु स्वयं को, कौन से सिख गुरु स्वयं को सच्चा बादशाह कहते थे? तो गुरु तेग बहादुर, गुरु तेग बहादुर अपने आप को सच्चा बादशाह कहते थे। अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? तो महमूद गजनी, महमूद गजनी के साथ अलबरूनी भारत आया था। भारत का राष्ट्रीय गान जनगण मन की रचना किसने की थी? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने। ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर ने। और इनको क्या है, गीतांजलि पुस्तक के लिए नोबेल प्राइज भी मिला था। आगे देख लेते हैं, भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम की रचना किसने की थी? तो बंकिम चंद्र चटर्जी। यह गीत बंगाली भाषा में सबसे पहले उपन्यास आनंद मठ में लिखा गया था। तो ये क्या है, आनंद मठ उपन्यास किसने लिखा था? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। उसी में इन्होंने क्या है, वंदे मातरम लिखा था।
राष्ट्रीय जो गान है, देखो दो चीज़ें, तो राष्ट्रगान नेशनल एंथम और राष्ट्रगीत। राष्ट्रगान तो जनगण मन हो गया और राष्ट्रगीत क्या है? वंदे मातरम। ठीक है, राष्ट्रगान तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा था और राष्ट्रगीत किसने लिखा था? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। राष्ट्रगान जो पहली बार है वो 27 दिसंबर 1911 को पहली बार कलकत्ता सभा में गाया गया था। ठीक है, पहली बार कलकत्ता सभा 1911। ठीक है, और वहीं पे अगर वंदे मातरम की बात करें तो ये क्या है, पहली बार 28 दिसंबर को 1896 में क्या है, कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार गया था। ठीक है ना, इसकी एवरेज लगभग टाइम कितना है? 52 सेकेंड, 52 सेकेंड। नेक्स्ट है, गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की, की थी, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट 1930। ठीक है, गांधी जी ने दांडी मार्च कब किया? तो गांधी जी ने दांडी मार्च को 12 मार्च 1930 में शुरुआत करके 6 अप्रैल 1930 को ख़त्म किया था। फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? जो चंद्रगुप्त द्वितीय। फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं, मुगल शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल में किस जगह पर व्यापार करने के लिए और फैक्ट्री बनाने की अनुमति दी थी? 1951 में कास कासिम नगर, 1651 सॉरी 1651 में कासिम बाजार में, 1651 में कासिम बाजार में। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह ने। सारे जहां से अच्छा गीत किसने गाया था? मोहम्मद इकबाल। सारे जहां से अच्छा गीत किसने गाया था? मोहम्मद इकबाल ने। नेक्स्ट है, यंग इंडिया और हरिजन पत्रिका के संपादक कौन थे? महात्मा गांधी। ठीक है, हरिजन पत्रिका और यंग इंडिया जो पत्रिका थी इनके संपादक कौन थे? महात्मा गांधी। किस भारतीय ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। डॉक्टर, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि तीनों जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी उसमें तीनों में पार्टिसिपेट करने वाले कौन से थे भारतीय? वो थे भीमराव अंबेडकर। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन सा ग्रीक राजपूत राजदूत आया था? तो मेगस्थनीज। ठीक है, मेगस्थनीज ने ही इंडिका नामक किताब लिखी थी और इसको भेजा किसने था ग्रीक से? सेलुकस निकेटर। सेलुकस निकेटर ने इसको भेजा था भारत में। आगे देख लेते हैं, वेदों की ओर चलो या वेदों की ओर लौटो, इस तरह से नारा किसने दिया था? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। इनका वास्तविक नाम क्या था? मूल शंकर। ठीक है, दयानंद सरस्वती का वास्तविक नाम क्या था? मूल शंकर। किस मुसलमान शासक ने नालंदा विश्वविद्यालय को तबाह कर दिया था, जला दिया था? तो मोहम्मद बिन बख्तियार, मोहम्मद बिन बख्तियार। ठीक है, नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को किसने राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी? तो क्या है, उस टाइम पे जो ब्रिटिश के प्रधानमंत्री थे बेंजामिन डिजरेली, उन्होंने इसे राष्ट्रीय विद्रोह बताया था। अशोक मेहता ने अपनी पुस्तक द ग्रेट रिबेलियन में से राष्ट्रीय विद्रोह कहा था। वी डी सावरकर ने क्या है 1909 में लिखित अपनी पुस्तक the Indian war of independence में 87 में इसे सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा दी थी। ठीक है, तो सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा किसने दी थी? वी डी सावरकर ने। ठीक है, तो जिसने क्या क्या कहा था इसको वो मैंने इस क्या है क्वेश्चन में कवर किया। आगे देख लेते हैं, चीनी यात्री हेनसांग, हेनसांग किसके शासन में का, काल में भारत आया था? हर्षवर्धन। ठीक है, हर्षवर्धन। अर्थशास्त्र किसकी रचना है? अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी? ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। चाणक्य, इनको क्या है कौटिल्य भी इन्हीं को कहा जाता था। कौटिल्य, कौटिल्य क्या है चाणक्य को ही कहा जाता था। इनका असली नाम क्या था? विष्णुगुप्त। इनका असली नाम क्या था? विष्णुगुप्त। ठीक है, कई तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी? चाणक्य ने। हल्दी घाटी का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? अकबर और राणा प्रताप के बीच में 1576। अकबर और राणा प्रताप सिंह के बीच में 1576 में हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था। नेक्स्ट है, मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? तो मुस्लिम लीग की स्थापना जिन्होंने की थी वो कौन-कौन थे? मोहम्मद अली जिन्ना, आगा खान, हकीम अजमल खान और खान ख्वाजा सलीमुल्लाह ने की थी 30 दिसंबर 1906 में। और कहाँ पर? ढाका में। बांग्लादेश का जो कैपिटल है ढाका, वहाँ पर इन्होंने क्या है मुस्लिम लीग की स्थापना करी थी 1906 में। ठीक है ना, तो डेट अगर पूरी याद करनी हो तो 30 दिसंबर 1906, मोहम्मद अली जिन्ना, आगा खान, हकीम अजमल खान और ख्वाजा सलीमुल्लाह। तो ज़्यादातर आपको ऑप्शन में क्या मिलेगा? आगा खान मिलेगा। ठीक है, लेकिन आपको बाकी भी पता होने चाहिए। ठीक है, किस गवर्नर जनरल ने सती प्रथा को ख़त्म किया था? सती प्रथा के विरुद्ध किसने काम किया था? विलियम बेंटिक ने। ठीक है, और राजा राम मोहन रॉय, इनको भी इसका श्रेय जाता है। भारत का सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? नालंदा विश्वविद्यालय। नालंदा विश्वविद्यालय भारत का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है। इसका निर्माण किसने करवाया था? गुप्त वंशी शासक कुमार गुप्त ने। गुप्त वंश के शासक कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करी थी। नेक्स्ट है, उत्तर भारत की प्रथम मुस्लिम शासिका कौन थी? रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान भारत की पहली मुस्लिम शासिका थी। और फीमेल की बात करें, पहली फीमेल भी यही थी। नेक्स्ट है, किस सिख गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? तो खालसा पंथ की स्थापना करी थी गुरु गोविंद सिंह ने। गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी।
कांची का प्रसिद्ध मंदिर, कांचीपुरम जो का प्रसिद्ध मंदिर कैलाशनाथ मंदिर है, इसका निर्माण किसने किया? देखो कैलाश नाम से दो मंदिर हैं, एक तो कैलाश एलोरा वाला है, अजंता एलोरा वाला, ठीक है, और एक क्या है कांचीपुरम का कैलाशनाथ मंदिर है। तो एक कांचीपुरम वाला हम कैलाशनाथ मंदिर की बात कर रहे हैं, तो ये है नरसिंह वर्मन द्वितीय। ये एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि क्या है कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, तो ये है नरसिंह वर्मन द्वितीय, सेकंड। नेक्स्ट है रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो sir William Jones, sir William Jones ने रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में पारित हुआ था? लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में ही इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट 1904 पारित हुआ था और जो बंगाल का विभाजन हुआ था वो भी इसी के शासनकाल में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है काकोरी ट्रेन डकैती कब हुई थी? तो 9 अगस्त 1925, 9 अगस्त 1925 को काकोरी ट्रेन डकैती हुई थी। और इससे संबंधित जो मेन पर्सनैलिटी है वो कौन है? राम प्रसाद बिस्मिल। राम प्रसाद बिस्मिल काकोरी ट्रेन डकैती से संबंधित हैं। ठीक है, भारत का सबसे बड़ा गुंबद गोल गुम्बज, ठीक है, गोल गुम्बज कहाँ पर है? बीजापुर में। ठीक है, नीचे इसके क्या है? सुल्तान मोहम्मद आदिल शाह की कब्र है। ठीक है ना, तो मोहम्मद आदिल शाह की कब्र है कहाँ पर? गोल गुम्बज, बीजापुर। ठीक है, बीजापुर कहाँ पर है? कर्नाटक में। नेक्स्ट है हुमायूं नामा किसने लिखा था? तो हुमायूं नामा लिखा था गुलबदन बेगम ने। गुलबदन बेगम ने क्या है हुमायूं नामा लिखा था। भारत में फ्रांसीसियों ने अपना पहला, सबसे पहला कारखाना कहाँ लगाया था? सूरत में। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है कि फ्रांसीसियों ने पहला, सबसे पहला कारखाना सूरत में लगाया था। नेक्स्ट है ब्रिटिश भारत की राजधानी, ब्रिटिश भारत की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरण किसने किया था? किसके शासनकाल में हुआ था? लॉर्ड हार्डिंग, 12 दिसंबर 1911। 12 दिसंबर 1911 को लॉर्ड हार्डिंग के शासनकाल में जो इंडिया की कैपिटल है कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित हुई थी। और देखो लॉर्ड हार्डिंग के टाइम की बात एक और है कि जो बंगाल का विभाजन हुआ था उसको वापस कैंसिल, रद्द कर दिया गया था लॉर्ड हार्डिंग के शासनकाल में ही। ठीक है, और बंगाल का विभाजन हुआ किसके काल में था? लॉर्ड कर्जन के काल में। ठीक है ना, ये कंफ्यूज नहीं होना। लॉर्ड कर्जन ने तो क्या है इसके शासनकाल में तो विभाजन हुआ था और वापस जो विभाजन कैंसिल हुआ वो हुआ लॉर्ड हार्डिंग के काल में। नेक्स्ट है किस क्रम में यूरोपीय शक्तियों ने भारत व्यापार में समय समय प्रवेश किया? तो सबसे पहले थे क्या है, पुर्तगाली, फिर सेकंड थे डच, तीसरे अंग्रेज और लास्ट में फ्रांसीसी। ठीक है, फ्रांसीसी। पुर्तगाली सबसे पहले आए थे और सबसे एंड में गए थे। ठीक है ना, गोवा क्या है, इन्हीं का कैपिटल था। तो सबसे आखिरी में जो आज़ाद हुआ था वो क्या है, गोवा हुआ था। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध कवि कालिदास किस शासक के काल में थे? तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय को ही विक्रमादित्य कहा जाता है, चंद्रगुप्त द्वितीय को ही विक्रमादित्य कहा जाता है। इन्हीं के शासन काल में कालिदास प्रसिद्ध कवि जो थे वो इन्हीं के शासन काल में थे। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? लुम्बिनी में। और डेथ कहाँ पर हुई थी? कुशीनगर में। इनको ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ था? बौद्ध गया बिहार में। और पहला प्रवचन कब दिया था इन्होंने, कब कहाँ पे दिया था? तो सारनाथ में। ठीक है, तो इनसे रिलेटेड कई सारे क्वेश्चन बन सकते हैं कि गौतम बुद्ध का जो पहला प्रवचन हुआ था वह हुआ था सारनाथ में। इनको ज्ञान की प्राप्ति, ज्ञान की प्राप्ति बौद्ध गया में हुई थी। ठीक है, इनकी डेथ हुई थी कुशीनगर में और बर्थ हुआ था लुम्बिनी में। ठीक है, मुगल साम्राज्य सम्राट अकबर का रेवेन्यू ऑफिसर, रेवेन्यू ऑफिसर कौन था जो टैक्स का काम करता था इनका, वो था टोडरमल। ठीक है, मुगल सम्राट अकबर का जो टैक्स वगैरह का काम करता था, इतने मुनि मान लो, वो कौन है? टोडरमल। नेक्स्ट है, बंगाल में द्वैध शासन की शुरुआत किसने की थी? तो बंगाल में द्वैध शासन की जो जनक है वो लॉर्ड क्लाइव थे, लॉर्ड क्लाइव। और अंत किसने किया था? वारन हेस्टिंग ने। ठीक है, रॉबर्ट क्लाइव तो पहले गवर्नर थे और वारन हेस्टिंग पहले गवर्नर जनरल थे। ठीक है ना, गवर्नर पहले कौन थे? लॉर्ड क्लाइव। और क्या है, जो पहले गवर्नर जनरल थे बंगाल के, वो थे वारन हेस्टिंग। ठीक है ना। नेक्स्ट है, हर्षवर्धन का राज्य कवि कौन था? बाणभट्ट। इन्होंने ही क्या है, हर्ष चरित्र की रचना की थी। ठीक है ना, हर्षवर्धन का जो राज्य कवि बाणभट्ट था उसने ही क्या है, हर्ष चरित्र की रचना की थी। ठीक है, भारत नहीं यहाँ पर बाणभट्ट है, बाणभट्ट ने ही, बाणभट्ट ने ही हर्ष चरित्र, हर्ष चरित्र की रचना की थी। हर्ष चरित्र यानी कि हर्षवर्धन के बारे में। नेक्स्ट है, लिंगराज मंदिर कहाँ पे है? लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर, उड़ीसा। ठीक है, लिंगराज मंदिर कहाँ पर है? भुवनेश्वर। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 1931 में। गांधी और इरविन के बीच में समझौता कब हुआ था? 1931। नाटक नील दर्पण किसके द्वारा लिखा गया? दीन बंधु मित्र द्वारा। दीन बंधु मित्र ने ही नाटक नील दर्पण लिखा था। भारतीय झंडे का डिजाइन किसने दिया था? पिंगाली वेंकैया। पिंगाली वेंकैया ने ही भारतीय झंडे का डिजाइन किया था।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? देखो सबसे पहले अध्यक्ष 1885 में क्या है, उमेश चंद्र बनर्जी थे। स्थापना किसने की थी? स्थापना करी थी ए ओ ह्यूम ने। पहली मीटिंग कहाँ पर हुई थी? क्या है उनका मुंबई में, मुंबई में पहला, सबसे पहला अधिवेशन हुआ था, ठीक है ना। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग की संयुक्त बैठक पहली बार कब हुई थी? तो संयुक्त बैठक 1916 में, 1916 में लखनऊ अधिवेशन में पहली बार दोनों की कंबाइंड मीटिंग हुई थी। मार्ले, मॉर्ले मिंटो सुधार अधिनियम, मॉर्ले मिंटो सुधार अधिनियम 1909 किससे संबंधित है? पृथक चुनाव प्रणाली, ठीक है, सेपरेट जो सीट है वो मुस्लिमों के दी जाए, इस तरह से चुनाव चालू किया था, वो किस से रिलेटेड है? मॉर्ले मिंटो सुधार अधिनियम 1909, ठीक है, मॉर्ले मिंटो सुधार अधिनियम 1909। किस गवर्नर जनरल ने शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी करने का फैसला किया? Lord William Bentinck. Macaulay ने तो शुरुआत करी थी कि अंग्रेजी शिक्षा ही और माध्यम को अंग्रेजी कर दिया जाए, ये किया था विलियम बेंटिक ने। आगे देखते हैं, पेरियर किसे कहा जाता है? पेरियर कहा जाता है वेंकट नायकर रामासामी को। वेंकट नायकर रामासामी को पेरियर कहा जाता है और इन्हीं को ही एशिया का सुकरात भी कहा जाता है। सोक्रेट जो कहते हैं वो क्या है, इंडिया एशिया का सुकरात किसे कहा जाता है? वेंकट नायकर रामासामी को। आगे देखते हैं, अकबर के शासनकाल में महाभारत को फारसी भाषा में किसने अनुवाद किया था? तो क्या है, फैजी, ठीक है, फैजी ने क्या है इसका अनुवाद किया था फारसी भाषा में, ठीक है ना। महाभारत का अनुवाद किसने किया था? फैजी ने, ठीक है। आगे देखते हैं, किस तोमर शासक ने दिल्ली की स्थापना की थी? तो राजा अनंगपाल, ठीक है ना। तो दो तरह से क्वेश्चन पूछता है कि एक तो यह वंश के हिसाब से पूछ लेगा तो तोमर वंश आ गया, और उसकी जो राजा का नाम पूछेगा तो राजा अनंगपाल, ठीक है, इन्होंने ही दिल्ली की स्थापना की थी। कौन सा गवर्नर जनरल जो भारत जो बंगाल के विभाजन से संबंधित है? Lord Curzon, Lord Curzon 1905, Lord Curzon 1905, ठीक है ना। इसी के टाइम पे ही क्या है बंगाल का विभाजन हुआ था, जिसको खारिज किसने किया फिर 1911 में लॉर्ड हार्डिंग ने, ठीक है। आगे देख लेते हैं, 1857, 1857 की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। तो लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग, ठीक है, गवर्नर जनरल था भारत का 1857 की क्रांति के समय। और इसी के बाद इसको क्या है वायसराय पहले बना दिया। सबसे पहला वायसराय कौन बना फिर 1857 के बाद? लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। बड़ा इमामबाड़ा कहाँ पर स्थित है? तो ये लखनऊ, ठीक है, यूपी में लखनऊ में स्थित है बड़ा इमामबाड़ा।
आगे देख लेते हैं, रॉलेट एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था? 1919 में। रॉलेट एक्ट 1919 में पारित हुआ था। अष्टाध्यायी किसकी रचना है? अष्टाध्यायी क्वेश्चन में कई बार पूछा गया है। अष्टाध्यायी के महर्षि पाणिनि, महर्षि पाणिनि की रचना है, ठीक है। इसमें 8 अध्याय और 4000 सूत्र हैं। 8 तो अध्याय हैं और 4000 सूत्र हैं अष्टाध्यायी में, ठीक है। आगे देख लेते हैं, बंगाल के विभाजन को खारिज किसने किया था? 1911 में लॉर्ड हार्डिंग ने, ठीक है। और किया किसने था? लॉर्ड कर्जन ने 1905 में। भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली किस वर्ष स्थापित की गई थी? 1911 में लॉर्ड हार्डिंग के काल में, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, भगवान बुद्ध ने अपना पहला प्रवचन कहाँ दिया था? सारनाथ। मैं आपको बताया सारनाथ। इकोनॉमिक ड्रेन की थ्योरी जो भारतीय से क्या है, अंग्रेज जन धन लूट लूट ले जा रहे थे, तो इसके बारे में जो सबसे पहले लिखा था वो किसने कहा था? ये कहा था दादा भाई नौरोजी ने, ठीक है। अपनी उनकी किताब का नाम क्या था? Poverty and un British rule in India, ठीक है ना। इन्होंने कईयों ने किसके बारे में कहा था, लेकिन सबसे पहली बार कहा है वो दादा भाई नौरोजी ने कहा था अपनी किताब poverty and un British rule in India में, ठीक है। इकोनॉमिक ड्रेन ऑफ ड्रेन की थ्योरी। आगे देख लेते हैं, चटगांव या इंग्लिश में चिट्टागांव भी कहते हैं, शस्त्रागार छापा किस वर्ष में? चिट्टागांव आर्मरी रेड किस वर्ष में हुई थी? 1930 में, 18 अप्रैल 1930 में, ठीक है। और इससे जो रिलेटेड जो मेन जो, जो बंदे थे वो कौन थे? सूर्य सेन, जो मेन क्रांतिकारी थे जिन्होंने इसको काम को किया था वो थे सूर्य सेन, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि सूर्य सेन किससे संबंधित है? ऑप्शन दे रखा होगा कार कोरी, ट्रेन डकैती, चोरा चोरी, है ना। तो सबसे ज़्यादा ये रिलेटेड किससे क्वेश्चन पूछा जाता है? चटगांव शस्त्रागार छापा 1930 में सूर्य सेन, ठीक है। आगे देख लेते हैं, कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? देखो हमने पहले देखा था वो कैलाश नाथ मंदिर था, ठीक है, और ये कैलाश मंदिर है। कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने करवाया था। राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था। आगे देख लेते हैं, ये मंदिर कहाँ पर है? एलोरा, एलोरा महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में है, ठीक है। यह मंदिर दुनिया भर में एक ही पत्थर की शिला से बनी हुई सबसे बड़ी मूर्ति के लिए प्रसिद्ध है। पहली बार तिरंगा कब फहराया गया था? तो 1929 में लाहौर अधिवेशन के दौरान रावी नदी के किनारे, रावी नदी के किनारे लाहौर अधिवेशन 1929 में पहली बार तिरंगा फहराया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है। तो इस तरह क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए कि सबसे पहला अध्यक्ष, सबसे पहला अंग्रेज अध्यक्ष, सबसे पहला मुसलमान अध्यक्ष, सबसे पहली महिला अध्यक्ष, सबसे पहले भारतीय महिला अध्यक्ष, इस तरह से क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए। तो ये कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। बदरुद्दीन तैयब जी पहले मुसलमान अध्यक्ष थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कब हुआ था? तो पहला अधिवेशन 1885 में मुंबई में हुआ था और जगह क्या नाम क्या था? गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज। गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में पहला अधिवेशन हुआ था। नेक्स्ट है, भारतीय छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो 1942, 1942 में, ठीक है ना। क्विट इंडिया मूवमेंट बम्बई में इसका अधिवेशन हुआ था, उसके बाद क्या है इसको शुरुआत की गई थी गांधी जी द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसने की थी? Sir William Jones. Asiatic Society of Bengal की स्थापना किसने की थी? Sir William Jones. Last question है इस वीडियो का, इंडिया हाउस। देखो नाम से कंफ्यूज नहीं होना, नाम इंडिया हाउस है लेकिन है ये लंदन में, इंग्लैंड की जगह लंदन में क्या है, इंडिया हाउस है, ठीक है। तो ये थे क्वेश्चन क्या है TOP 100, ठीक है ना। इस तरह से हम क्या सौ सौ क्वेश्चन करके एक एक वीडियो में सारी के सारी हिस्ट्री को जल्दी से फटाफट से कंप्लीट करेंगे, ठीक है। आपको रिवीजन के लिए हेल्प मिल सके इसलिए मैं PDF का लिंक भी साथ के साथ प्रोवाइड कर रहा हूँ, जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी रिविजन में। तो चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग।